हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना बहुत सा ध्यान रख रहे होंगे। अक्सर आप लोगों ने मेरी वीडियोस मेरी रेसिपीज़ में देखा होगा कि मैं ना घर में पिसे हुए मसालों का ज़्यादातर इस्तेमाल करती हूँ। स्पेशली garam masala powder के लिए तो मेरे पास कमेंट्स भी आए कि उसकी रेसिपी शेयर करिए। तो आज मैं आप लोगों के साथ ना garam masala powder की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। मार्केट में ये बहुत ही आसानी से गरम मसाला, साबुत गरम मसाला पैकेट ना मिल जाता है। अभी ना आपको एक पैकेट का ना मसाला पाउडर बना के दिखाती हूँ। सबसे पहले हम इसमें से एक पैकेट लेके उसे कट लगाएंगे और उसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स है ना वो हम पहले प्लेट में निकाल लेंगे और इसे अच्छे से ना क्लीन कर लेंगे, मतलब छांट लेंगे कि कुछ एक्स्ट्रा तो नहीं है, कुछ गंदगी तो नहीं है और कौन से इंग्रेडिएंट्स कम है वो भी चेक करेंगे। जैसा कि आपने देखा इसमें दालचीनी बहुत अच्छी क्वांटिटी में दी हुई है, तो अगर आप चाहते हैं तो थोड़ी सी दालचीनी निकाल के रख भी सकते हैं। तेज पत्ता दिया हुआ है, ये अदरक का सूखा हुआ वर्जन है जिसे हम सौंठ भी कहते हैं। हाँ, ये भी बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए, तो इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे। अब ये छोटे-छोटे पैकेट्स में क्या-क्या है वो मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। पहले पैकेट में ये, आ, काली मिर्च, लौंग और छोटी इलायची भी है और उसे भी हम फाड़ के इस तरीके से प्लेट में निकाल लेंगे। सबको हमें अच्छे से मिक्स करते जाना है इसी तरीके से निकाल के। आ, इसे अलग से हमें नहीं रखना है कि आप एक एक इंग्रेडिएंट को अलग-अलग रख रहे हैं। इसमें देखिए दो बड़ी इलायची दी हुई है और एक ना फल दिया हुआ है और अदरक का सूखा वाला वर्जन जिसे सौंठ कहते हैं वो भी दिया हुआ है। और तीसरे पैकेट में ना शाही जीरा दिया हुआ है, वो भी हम निकालेंगे। इसी तरीके से हमें पैकेट फट कट करना है, फाड़ देना है और जो भी इंग्रेडिएंट्स है उसे प्लेट में इस तरीके से निकाल लेना है। शाही जीरे से ना आपके गरम मसाले में बहुत अलग लेवल की खुशबू आती है, दालचीनी से बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो शाही जीरा ज़रूर इंक्लूड कीजिएगा। अगर आपके पास नहीं अवेलेबल है तो आप सेपरेट भी ले ला के डाल सकते हैं। अभी अभी इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी और कुछ ज़्यादा हैं जो एक्स्ट्रा दिए हुए हैं उन्हें निकाल दूँगी। एक बड़ी इलायची मैं इसमें और डाल रही हूँ और थोड़ा सा जीरा हम इस नॉर्मल वाला जीरा है वो ऐड करेंगे। वो मैं इसमें तीन बड़े चम्मच के हिसाब से डाल रही हूँ, अंदाजे से मैंने डाला है लेकिन तीन बड़े चम्मच लगभग मैंने इसमें डाला था। और उसके बाद हम इसमें ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से ना कुछ भी जो भी ये एक्स्ट्रा तेज़ पत्ता दिया हुआ है, इतना सारा तेज़ पत्ता मत ऐड कीजिएगा। एक साथ बहुत सारा तेज़ पत्ता दे दिया इन लोगों ने, वो हम इतना ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे garam masala powder बनाने में। तो उसे हम एक्स्ट्रा जो भी है तेज़ पत्ता और ये सौंठ जो भी बहुत सारी एक्स्ट्रा क्वांटिटी में दी हुई है ना, उसे हम निकाल लेंगे। थोड़ा सा दालचीनी भी का भी मैंने इसमें निकाला है, लेकिन वो वीडियो में शूट नहीं कर पाई थी मैं कि दालचीनी सेपरेट करते हुए। जब भी आप garam masala powder घर में इस तरीके से बनाएँ ना तो देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा कि कुछ भी एक्स्ट्रा ना जाए कि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में जा रही है और ऐसा नहीं कोई इंग्रेडिएंट मिस हो जाए। इसमें ये चक्री फूल ना बिल्कुल भी नहीं था तो मैंने ना तीन चक्री फूल डाले थे, जिसमें से एक मैंने निकाल लिया था। अब हम तवा चढ़ा लेंगे। ये मैंने लोहे का तवा का इस्तेमाल किया है। आप नॉर्मल अगर कढ़ाई है उसमें भी इसे भून सकते हैं। तवे को ना हमें मीडियम टेम्परेचर पे पहले गरम कर लेना है। उसके बाद ये सारे इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद साबुत गरम मसाला ना इसे इस तरीके से डाल देना है हमें और गैस का फ्लेम ना लो कर देना है, क्योंकि तवा पे ना हीट बहुत जल्दी तवा गर्म हो जाता है तो नीचे से जीरा जल सकता है और वो भुनाने के बजाय वो जल जाएगा। इसलिए जो अगर आप भी तवे पे भूनेंगे ना तो गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिएगा। अगर आप कढ़ाई में भूनेंगे तो मीडियम टू लो टेम्परेचर करते हुए अभी अपने साबुत गरम मसाला को ना भून लीजिएगा। भूनते वक्त इसका टेम्परेचर का ज़रूर बहुत से ध्यान रखिएगा। अगर आपके गरम मसाला में जीरा जल गया, क्योंकि जीरा बहुत जल्दी भुनाता है, तो उसका वो टेस्ट और फ्लेवर जो खुशबू आती है ना साबुत garam masala powder बनाने, घर में पाउडर जब बनाते हैं जो खुशबू आती है वो नहीं आएगी। तो इसलिए टेम्परेचर का ना बहुत ध्यान रखिएगा भूनते टाइम। आप इसे भूनना स्टार्ट करेंगे ना तो इसमें से ना एक सौंधी सौंधी सी खुशबू आने स्टार्ट हो जाएगी। आप देख सकते हैं भुना चुका है ये। तो अब हम क्या करेंगे, इसे नॉर्मल एक प्लेट पे ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे ना दो मिनट, दो से तीन मिनट तक के लिए हम ठंडा कर लेंगे। पूरी तरीके से ठंडा करने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है, हल्की गर्माहट रहनी चाहिए। उसके बाद मिक्सर ग्राइंडर जार लेंगे और इस तरीके से ना धीरे धीरे इंग्रेडिएंट्स इसमें मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल देंगे। पहले आप ना जीरा डालना चाहते हैं तो जीरा भी डाल सकते हैं। मैं पहले ना इसमें जो दालचीनी के टुकड़े हैं, तेज़पत्ता, जो स्ट्रॉन्ग वाले इंग्रेडिएंट्स हैं ना वो हम डाल रहे हैं ताकि ना मिक्सर ग्राइंडर जार ना बंद ना पड़े। मैं ना ग्राइंडर जार मैंने चेंज कर लिया था, बड़े वाले में ट्रांसफ़र कर दिया था। पहले मैं छोटे वाले में ही कर रही थी तो मुझे लगा कि हो जाएगा, बट क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा थी तो इसलिए मैंने बाद में इसे ना बड़े वाले जार में ट्रांसफ़र कर दिया था। तो आप ना अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग ना जार सेलेक्ट करिएगा कि किसमें आप इजीली ना इसका पाउडर बना सकते हैं। अब हम इसे कवर करके ढक्कन लगा के ना पहले रफली चलाएंगे। देख सकते हैं इतना इंग्रेडिएंट्स पाउडर बन गया है थोड़ा सा, तो ये बचा हुआ इंग्रेडिएंट्स है ना वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। एक लकड़ी थी रह गई थी, वो मैंने इसे हटा दिया, सेपरेट कर दिया। और उसके बाद जो ये बचा हुआ इंग्रेडिएंट्स है भुना हुआ वो हम इसमें डाल के फिर से मिक्सर ग्राइंडर का ना हाँ हम जार का ढक्कन लगा देंगे और इसे फिर से दरदरा पीसने जाएंगे।
देख सकते हैं पाउडर के फॉर्म में ये काफ़ी अच्छे से आ चुका है, लेकिन हम इसे चम्मच से निकाल के देखेंगे ना तो ये अभी पूरी तरीके से नहीं पिसाया है, ये हल्का दरदरा है ही। हमें इसे पूरे पाउडर के फॉर्म में लाना है और जो वो सॉर्ट होती है ना वो पूरी तरीके से पिसाई नहीं है, छोटे छोटे ये इंग्रेडिएंट्स रह गए हैं। तो एक बार मैं इसे और पीस लूँगी और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देख सकते हैं ये हमारा garam masala powder एकदम पूरे पाउडर के फॉर्म में आ गया है। सॉफ्टनेस देख सकते हैं आप इसे इस तरीके से ना फिंगर्स की हेल्प से ना टच करेंगे ना तो इसमें बिल्कुल भी दरदरा नहीं रहेगा, एकदम नॉर्मल मार्केट के garam masala powder होता है ना उसी की तरह इसका टेक्सचर आ जाएगा। और खुशबू ऐसी होगी ना कि पूरे घर में खुशबू आनी स्टार्ट हो जाएगी। आप इसे लंबे समय के लिए स्टोर करना चाहते हैं ना तो इसे ठंडा कर लीजिएगा पूरी तरीके से और एयर टाइट कंटेनर में, जार में ना, कंटेनर हो जार हो, उसमें डाल के इसे फ्रिज में डाल दीजिएगा। नॉर्मल फ्रीज़र, फ्रिज के साइड डोर साइड में इसे रख दीजिएगा। ये बहुत टाइम तक, लंबे टाइम तक चलता है और जब भी आप वो जार खोलेंगे ना इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो इसी तरीके से मैं अपना garam masala powder बनाती हूँ घर में और इसे मैं नॉर्मल रेसिपीज़ में इस्तेमाल करती हूँ और बहुत अच्छा टेस्ट देता है। मार्केट के प्रिजर्वेटिव्स वाले garam masala powder से तो बहुत ही अच्छा है। तो इस तरीके से बनाइए। आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है ना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पर नया है, वीडियो पर फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब का आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। Bye bye.